टूथ ब्रश मत करो, खर्चा बचेगा हम आजकल टूथ पेस्ट करते हैं कॉल गेट, क्लोज अप, पेप्सिडेंट, सिभाका, फॉरेंस ये बड़े महंगे हैं तीस रुपए का सो ग्राम तीन सो रुपए किलो हुआ कि नहीं? गाय का घी, दो सो रुपए किलो तूथ पेस, तीन सो रुपए किलो क्या मूर्ख लोग हैं इस देश के पढ़े लिखे सुपर इडियेट वो क्या करते हैं? दो सो रुपए किलो गाय का घी नहीं खाते और तीन सो रुपए किलो का पेस्ट रगड के दांतों पे थूखते हैं वो कहते हैं हम बड़े स्मार्ट मैं उनसे कहता हूँ और स्मार्ट बनो क्या करें मैं कहते हूँ ये 300 रुपई किलो का पेस्ट इसको थूखते क्यों इसी को रोटी पे लगा लगा के खालो गाई के घी से तो महगा है कितना फल तू खर्चा कर रहा है 300 रुपई किलो का पेस मैंने एक दिन हिसाब निकाला था एक आदमी रोज जो ब्रश करता है ना सबेरे का तो एक बार के ब्रश में देड़ से 2 ग्राम टूथ पेस्ट इस्तेमाल होता है अगर वो आदमी 60 साल तक अपनी जिन्दगी के 60 साल तक ब्रश करता रहे तो एक आदमी का टूथ पेस्ट का खर्चा एक लाख 40,000 रुपई आता है 60 साल तक एक पेस्ट आता है 100 ग्राम 30 रुपई का जिन्दगी में वो जितने पेस्ट इस्तेमाल करेगा 60 साल में उसका हिसाब जोड़ा एक लाख 40,000 के आसपास खर्चा क्या फालतू खर्चा है बंद करो ये इसकी कोई जरूरत नहीं है ब्रश को पेस्ट लगाके लगणने की कोई जरूरत नहीं है फोकट का काम करो दातुन करो दातुन नीम की दातुन बबूल की दातुन पाकड की दातुन करंज की दातुन अमरूद की भी दातुन होती है आम की भी दातुन होती है बबूल की दातुन बारे तरे के पेड़ है उनकी दातुन करो टेक्स फ्री, कॉस्ट फ्री side effect कुछ नहीं है expiry date कुछ नहीं है फोगट में मिलती है के नहीं एक एक दातुन तोड़ लो और दातुन तोड़ के साथ दिन तक चलाओ उसको मैं तो एक दातुन साथ दिन कर लेता हूं कैसे दातुन किया चबाया आगे का हिस्सा काट दिया फिर पानी में डाल के रखा दूसरे दिन फिर कर लिया ऐसे साथ दिन चलती है एक बार क्या हुआ एक IIT का लड़का मुझे पूछता है बहुत intelligent होते हैं IIT वाले में भाशन दे रहा था क्या दातुन को साथ दिन करते हैं मैंने का भाई तू ये बता और ये ब्रश की मुश्किल पता है क्या है टूथ प्रश होता है ना प्लास्टिक के उसमें ब्रसल्स होते है उनको जब हम रगड़ते हैं तो मसूडों पर उसका घरशन होता है मसूडे सब छिल जाते हैं कमजोर हो जाते हैं जिनके मसूडे कमजोर होते हैं, उनके दाथ कमजोर हो जाते हैं, जिनके दाथ कमजोर हैं, उनकी जिन्दगी में कोई आनंद नहीं है, दूसरी समस्या क्या है, कभी भी आप देखना टूथ ब्रश होता है न, उसमें जहां ब्रसल्स लगे रहते हैं न, वहां पीला पीला सफ सफ़ेद कच्रा जमा हो जाता है उस पे हजारों वाइरस आकर जिंदा बैठते हैं और रोज आप अपने मुह में डाल के क्या खतरना काम कर रहे हो बंद करो अच्छा नहीं है और एक बात बता हूँ यह जो टूथ पेस्ट है ना टूथ पेस्ट जिसको आप घिसते हो इसमें जाग बहुत बनता है मालूम है जाग तो वाशिंग पाउडर में भी बनता है कभी-कभी मैं लोगों से कहता हूँ आप कॉलिगेट क्यों करते हैं तो कहते हैं इसमें जाग बहुत बनता है तो जाग तो shaving cream में भी बनता है shaving cream क्यों नहीं रखड़ते अब मैं असली बात बताता हूँ जिस वस्तू से shaving cream में और washing powder में जाग बनता है वही वस्तू toothpaste में मिलाई जाती है उसको कहते है sodium laurel sulfate और ये ऐसा खतरना chemical है जो cancer कर देता है अब मैं आपको एक सच्चा ही बताता हूँ अमेरिका देश में यूरोप के देशों में toothpaste जब बजार में बेचा जाता है तो उस पर चेतावनी लिखी रहती है और उसमें कहा जाता है सावधान toothpaste करने से cancer होता है अंग्रेजी में लिखते हैं it is cancerous carcinogenic please keep out this toothpaste from the reach of the children below six years माने छे साल से छोटे बच्चे को ये toothpaste कभी मत कराना क्योंकि बच्चे उसे चाट लेते हैं वो cancer से मर सकते हैं फिर अमेरिका और यूरोप के toothpaste पे लिखते हैं in case of accidental ingestion please contact immediately poison control center माने गलती से paste अगर कर लिया बच्चे ने hospital लेके जाना उसको जहर है क्या जहर है उसमें chemical जिसका नाम है sodium laurel sulfate ये chemical एक बूंद अगर आपकी जीप पर गिरा दें तो जीप पर ही cancer हो जाता है मत करो आप ये बेकार है तो दात कैसे साफ करें दातुन से दातुन है ना पिपरिया में तो बहुत है मैं अभी रास्ते में आया इतने नीम के पेड़ है कि दातुन ही दातुन है यहां तो आपको तो कोई कमी नहीं तो दातुन करो दातुन ना मिले तो दंतमंजन करो दंतमंजन भी फोकट वाला करो खर्चा नहीं करना फोकट वाला दंतमंजन घर में रसोई है वहाँ पे हल्दी है ले लो थोड़ी सी हल्दी और सरसों का तेल है वो भी डाल दो उसमें और थोड़ा सा नमक तीनों को मिलाओ दाथ पे गिसो सबसे अच्छा दंतमंजन और एक दूसरा बताता हूँ गाय है गाय उसका गोबर है गोबर को जला दो कैसे जलेगा पहले सुखाओ उसको छोटे कंडे बनाओ फिर जला दो तो राख निकलेगी उस राख में थोड़ा नमक मिलाओ थोड़ी फिटकरी मिलाओ और उसको दाथ पर गिसो उससे अच्छा दंतवंजन दुनिया में नहीं और एक तरीका बताता हूँ नीबू है ना नीबू हम सबजी में निचोड़ते हैं अब छिलका बच गया इसको फेकना नहीं छिलके को उलट दो अंदर का हिस्सा बाहर निकाल दो उसपे नमक रिगड़के ऐसे से दाथों पर गिसो दाथ एक दम साफ और एक दो बात बताता हूँ जिनके दाथ पीले हो गए आम का पेड़ देखा उसका पत्ता तोड़ लो आम के पेड़ के पत्ते को चबाओ थोड़ी दे चबाने के बाद वो चटनी जैसा होगा लुगदी बनेगी उसको दाथों पर रगड़ दो दाथ एक दम किट किट करने लगते है एक दम साफ ये सब फोकट का इलाज है है कि नहीं और नहीं तो कोई खरीदना है तो दंतमंजन खरीद लो बजार में बहुत मिलते हैं लाल दंतमंजन, काला दंतमंजन वीको बज़दन्ती अब तो स्वामी जी का भी दंतमंजन आता है दिव्योग दंतमंजन वो ही ले लो आप वो लेओगे तो आपका पैसा कम से कम स्वामी जी के ट्रस्ट में जाएगा उसी से हम यह सब काम कर रहा है तो यहां तो दातुन करो नहीं तो दंतमंजन टूथपेस्ट बंद टूथब्रश बंद अब एक जानकारी और देता हूं आपको यह जो टूथपेस्ट होते हैं न कॉलगेट, क्लोजप, पेपसुडेंट, सिवाकाफ, यह ज्यादा तर टूथ टूथपेस्ट बनते हैं मरे हुए जानवरों की हड्डियों से हमारे देश में हजारों कतल खाने चलते हैं वहां गाय बेल भैस को काटते हैं उनका मास बजार में बिखता है उन जानवरों की हड्डियों को टूथपेस्ट बनाने वाली कंपनियां खरीदते हैं हड्डियो जिस दिन उपवास होता है तो जरूर भगवान की पूजा करते हैं सबीरी सबीरे हड्डियों का चूरा मुँ में लगाते हैं अभी कैसे प्रसंद होंगे भगवान बताओ बंद कर दो ये सब अच्छा नहीं ठीक है? तो बहुत पैसा देश का बचेगा मैंने एक दिन हिसाब निकाला कि पेस्ट बंद कर दें, ब्रश बंद कर दें जो पैसे बचेंगे अगर उतने से ही दातुन खरीदने लगें पचास पैसे की एक दातुन तो तीस लाख लोगों को दातुन बेचने का रोजगार मिल जाएगा इस देश आप कभी बंबई जाना बंबई बंबई के सब रेलवे स्टेशन में दातुन बिकता है, एक रुपए का दो, दो रुपए का तीन, ये बंबई में हो सकता है तो प्परिया में भी हो सकता है अब बस करना ये पड़ेगा कि दातुन करनी है, तो नीम का पेड़ लगाओ, बबूल का पेड़ लगाओ, दातुन तभी मिलेगी न, तो पेड़ भी लगाओ हर साल कम से कम एक हैं आपका जनम दिन आता है न उस दिन एक पेड़ लगाओ हम जनम दिन मनाते हैं आज कल